दोस्तो क्रिकेट और फूटबोल से जूरी हाँ लेटिस्ट खाबर और जानकर के लाव इस चनलों को सब्सक्रेब कर दीजिए और सब्सक्रेब के साथ साथ इस घंटा को भी दावा देना ताकि आपको भी खाबर या जानकरी मिश्च न कर पाए हलो दोस्तो मैं हमी रॉपकेम इस ट्यूप पर बहुत बास वागा थे तो दोस्तो मैं आएगा यह करने क्रिकेट प्रिक्शन वीडिक्शन वीडियो लेकर और इस वीडियो में आज हम बात करेंगा एपिल दो आज आट है के नमबर 33 मैच जो आज 11 में रात 8 बजे जयापूर में होगा राइश्टर नोयल भासेस CSK और इस मैच के लिए दोनों टीमों का प्लिंग 11 विनिंग चांसेस के साथ-साथ मैच के बाद पॉइंटेबल में क्या बदलाब हो सकता है यह सब कुछ हमारे डिसकसन में आएगा तो जानने के लिए लिए लास तक जरू देखते रह प्रफब नहीं दिखा पाया था तो साइद उन्हें बाहर किया जाएगा और राहुल त्रिपाठी को पिलिंगल में सामिल किया जाएगा उसके बाद अनुरित के जगे धाउन कुल करनी आ सकता है बागी जैसा था लास्ट मैच में ओसा ही रहने वाला है तो इनका उपिनिं आड़ चार आड़ नमबर पर होगा किसन अपपा गोउतम नौ नमबर पर जयादे बुनाट कट दस नमबर पर इस सोधी और ग्यारा नमबर पर अनुरित सिंग या धाउन कुल करनी अब बात कर ले थे सियसके के पिले भेंग के बार में तो सियसके इस मैच के लिए पिछल नमबर पर रविंदर जादेशा, साथ नमबर पर डूएन ब्राभो, आड नमबर पर डेविड वेली, ना नमबर पर हर्विजन सिंग, और दास नमबर पर लुणगी एंगिडी, और ग्यारा नमबर पर शर्दूल ठाकूर, तो यतो होगा इस मैच के लिए दोनों टीमों क की परफुमेंस देखा जाए, तो अभी CSK का पलरा बहुत ही भारी है, तो इस मैच पे CSK का जितने का चांस होगा, 70% और रायस्तन रोयल का जितने का चांस होगा, 30%, तो मैं आपको आरार और CSK के मैच के लिए मेरा PV बता दिया, और अगर पॉइंट इबिल की चेंजिस की बात कर इस मैच के बाद तो कोई भी हारे या जीते, पॉइंट इबिल में दोनों टीमों का पोजिसेन जैसा था वह सा ही रहेगा, CSK दो नमबर पर ही रहेगा, और रायस्तन रोयल छे नमबर पर ही रहेगा, लेकिन अगर यहाँ पर रायस्तन रोयल बहुत ज़्यादा मार नमबर पतर चले, थेंक्स फर वाचिंग, आई यूल शी यू गाई इन वाइन नेक्स वीडियो, तिल देन बाई बाई